LEARNING MANTRA के ऑनलाइन पाठशाला में आपका स्वागत है। हमारी क्लास का आज का टॉपिक है राजनीति विज्ञान का सिद्धांत, और सिद्धांत के अंतर्गत आज हमारे अध्ययन का विषय है स्वतंत्रता, और स्वतंत्रता में हम लोग अध्ययन करेंगे स्वतंत्रता के दृष्टिकोण। स्वतंत्रता की व्याख्या मूलतः दो दृष्टिकोण से की जाती है। एक है नकारात्मक दृष्टिकोण और दूसरा है सकारात्मक दृष्टिकोण। नकारात्मक दृष्टिकोण वह दृष्टिकोण है जो कि स्वतंत्रता को पूर्णतः बंधनों के अभाव के रूप में देखता है। इसने स्वतंत्रता को बंधनों के अभाव के रूप में देखा, जबकि सकारात्मक दृष्टिकोण वह है जो कि स्वतंत्रता को तर्कपूर्ण प्रतिबंध के साथ देखता है। नकारात्मक दृष्टिकोण का प्रतिपादन जिन विचारकों के द्वारा किया गया उसमें सीले, हर्बर्ट स्पेंसर, इसके अंतर्गत महत्वपूर्ण चिंतक हैं J.S. Mill, Adam Smith तथा समकालीन उदारवादी चिंतकों के द्वारा भी, समकालीन उदारवाद के द्वारा भी इसका समर्थन किया गया, जिसमें Robert Nozick, Isaiah Berlin, F.A. Hayek, Friedman तथा अन्य विचारक आते हैं। नकारात्मक दृष्टिकोण इस बात पर बल देता है कि स्वतंत्रता उस प्रकार से है जैसे आकाश में उड़ता हुआ परिंदा बिना किसी रोक टोक के उड़ान भरता है। व्यक्ति की स्वतंत्रता पर उसी प्रकार से किसी भी प्रकार का नियंत्रण स्थापित न किया जाए। वास्तव में नकारात्मक स्वतंत्रता के अवधारणा का विकास प्रारंभिक अवधारणा है। प्रारंभिक अवधारणा के अंतर्गत जब राजशाही के विरुद्ध, सामंतशाही के विरुद्ध और पोपशाही के विरुद्ध प्रतिक्रिया हुई तो उसी प्रतिक्रिया के कारण स्वतंत्रता के नकारात्मक अवधारणा का विकास हुआ और इसका यह मानना है कि स्वतंत्रता प्रतिबंधों से रहित है, व्यक्ति और व्यक्ति की स्वतंत्रता ही मूल है। यह इसी उदारवाद के मूल सिद्धांत पर आधारित है, क्योंकि उदारवाद मूलतः साध्य मानता है व्यक्ति और वह आधारित है व्यक्ति के मूल मंत्र, और उस मूल मंत्र का नाम है स्वतंत्रता। इसी संदर्भ में स्वतंत्रता के नकारात्मक दृष्टिकोण का विकास हुआ और इस स्वतंत्रता के विकास में, नकारात्मक दृष्टिकोण के विकास में शीले के द्वारा बतलाया गया कि स्वतंत्रता अतिशासन का, यह अतिशासन का उल्टा रूप है। उल्टा रूप का आशय है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता पर पाबंदियों का पूर्णतः अभाव हो जाना, क्योंकि व्यक्ति स्वतंत्रता के वातावरण में ही अपना सर्वोत्तम विकास कर सकता है, ऐसा मानना है सीले का। सीले के साथ हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा एक पुस्तक का लेखन किया गया जिसका नाम है man versus state. Man versus state नामक पुस्तक के अंतर्गत हर्बर्ट स्पेंसर ने कहा कि बंधनों का अभाव स्वतंत्रता कहलाता है। हर्बर्ट स्पेंसर वैज्ञानिक उदारवादी कहलाते हैं और हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा विज्ञान के आधार पर चार्ल्स डार्विन का अनुसरण करते हुए विकासवाद की अवधारणा को राजनीतिक सिद्धांत में लागू करते हुए उत्तरजीविता और योग्यतम की विजय का सिद्धांत दिया, जिसका अर्थ है कि जो योग्य होता है उसी को जीवित रहने का अधिकार है। यह प्राकृतिक और वैज्ञानिक नियम है, इसलिए व्यक्ति की स्वतंत्रता पर किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध न हो। हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा इसी आधार पर कहा गया कि राज्य एक आवश्यक बुराई है और समाज में जब तक अपराध है तभी तक राज्य आवश्यक है। राज्य की भूमिका सीमित अर्थों में है। राज्य का कार्य केवल सुरक्षा व्यवस्था और न्याय की स्थापना करना है। इसके अलावा राज्य की कोई खास भूमिका नहीं होती है। राज्य व्यक्ति के आंतरिक और बाह्य ज़िंदगी में अनावश्यक रूप से प्रतिबंध न लगाए, ऐसा मानना था हर्बर्ट स्पेंसर का। हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा इस बात का समर्थन किया गया और कहा गया कि राज्य मूलतः एक ज्वाइंट बीमा कंपनी के रूप में कार्य करता है। हर्बर्ट स्पेंसर के बाद महत्वपूर्ण नाम है जे.एस. मिल का। महत्वपूर्ण नाम है जे.एस. मिल का। Essays on liberty, Essays on liberty नामक पुस्तक का इनके द्वारा लेखन किया गया। जे.एस. मिल को स्वतंत्रता का देवदूत कहा जाता है। नकारात्मक स्वतंत्रता के विषय पर कार्य संबंधी स्वतंत्रता को जे.एस. मिल ने स्व विषयक और पर विषयक दो भागों में विभाजित कर डाला। स्व विषयक कार्य की स्वतंत्रता वह स्वतंत्रता है जिस कार्य को करने का प्रभाव केवल कर्ता के ऊपर पड़ता है। जे.एस. मिल के द्वारा कहा गया कि व्यक्ति के ऐसे कार्य में राज्य की कोई दखलंदाजी न की जाए, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति अपने मन, मस्तिष्क और शरीर का संप्रभु होता है। दूसरा है पर विषयक कार्य की स्वतंत्रता। पर विषयक कार्य की स्वतंत्रता के व्याख्या जे.एस. मिल ने कहा कि कर्ता के द्वारा किया जाने वाला वह कार्य जिसका प्रभाव न केवल व्यक्ति पर बल्कि व्यक्ति के साथ साथ समाज के अन्य सदस्यों पर भी पड़ता है, राज्य के द्वारा उस पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। जे.एस. मिल के द्वारा सर्वाधिक महत्वपूर्ण एक अन्य सिद्धांत दिया गया और उसने कहा कि पागल एवं सनकी व्यक्ति को भी, पागल एवं सनकी व्यक्ति को भी विचार अभिव्यक्ति की आज़ादी दी जाए, विचार अभिव्यक्ति की आज़ादी देना चाहिए। इनका मानना है कि राज्य के द्वारा निर्मित होने वाले हर एक कानून का प्रभाव समाज के सभी सदस्यों पर पड़ता है। पागल और सनकी व्यक्ति उससे अलग नहीं है, इसलिए पागल और सनकी को भी अपनी अभिव्यक्ति की आज़ादी का मिलना आवश्यक होता है। इसका यह भी मानना है कि पागल और सनकी व्यक्ति अनेक बातें गलत बोल सकता है, लेकिन उसमें एक भी बात अगर समाज के लिए उपयोगी है तो उसको आत्मसात करना, उसे स्वीकार करना आवश्यक होता है। और दूसरा महत्वपूर्ण बात इसने यह कहा कि विचार अभिव्यक्ति एक प्राकृतिक स्वतंत्रता है, यह प्राकृतिक अधिकार है, प्रकृति के द्वारा प्रदत्त है, इसलिए राज्य इसके ऊपर कोई प्रतिबंध न लगाए। स्वतंत्रता की इतनी पुरजोर व्याख्या जे.एस. मिल के द्वारा किया गया, इसीलिए आज जे.एस. मिल को स्वतंत्रता का देवदूत कहा गया। स्वतंत्रता की नकारात्मक व्याख्या में एक अन्य नाम महत्वपूर्ण है और वह नाम है एडम स्मिथ का। एडम स्मिथ ब्रिटेन के अर्थशास्त्री हैं। एडम स्मिथ ब्रिटिश अर्थशास्त्री हैं। आप वेल्थ ऑफ नेशन उनके द्वारा लिखी गई महत्वपूर्ण पुस्तक है, जिसके अंतर्गत उनके द्वारा लेसेस फेयर या अहस्तक्षेप वाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। एडम स्मिथ के अनुसार राज्य को बाजारवादी शक्तियों को स्वीकार करना चाहिए। बाजार के अंतर्गत एक स्थान होता है, क्रेता और विक्रेता होता है, वस्तु होती है और उसकी बिक्री की जाती है। बिक्री के लिए बाजार के नियम को लागू करना, जिसको डिमांड एंड सप्लाई कहते हैं, मांग और पूर्ति कहा जाता है, उसको क्रियान्वित किया जाना चाहिए। राज्य किसी भी प्रकार का कोई हस्तक्षेप न करे। इसीलिए एडम स्मिथ का यह प्रसिद्ध कथन है कि व्यक्ति को अकेला छोड़ देना चाहिए। कहा कि व्यक्ति को अकेला छोड़ देना चाहिए। कहा कि व्यक्ति को अकेला छोड़ देना चाहिए। राज्य के द्वारा किसी भी प्रकार से व्यक्ति की गतिविधियों में हस्तक्षेप न करना चाहिए। एडम स्मिथ को नकारात्मक दृष्टिकोण के समर्थक के साथ साथ आर्थिक उदारवाद का प्रवक्ता भी माना जाता है। अब नकारात्मक दृष्टिकोण के स्वतंत्रता की व्याख्या में नकारात्मक दृष्टिकोण के कुछ समकालीन चिंतक आते हैं। रॉबर्ट नोजिक के द्वारा रॉबर्ट नोजिक के द्वारा नकारात्मक स्वतंत्रता का समर्थन किया गया। रॉबर्ट नोजिक ने कहा कि व्यक्ति की स्वतंत्रता के ऊपर राज्य का प्रतिबंध न होना चाहिए। यदि राज्य का प्रतिबंध व्यक्ति की स्वतंत्रता पर होता है तो व्यक्ति का आंतरिक व्यक्तित्व नष्ट विनष्ट हो जाता है, इसलिए यह तर्कसंगत नहीं है। लोक कल्याणकारी राज्य के नाते लोक कल्याणकारी राज्य के आवरण में व्यक्ति के स्वतंत्रता के ऊपर राज्य के द्वारा अनेक पाबंदियां लगा दी गई हैं जो कि तर्कसंगत नहीं है। महत्वपूर्ण चिंतक है जिसका नाम है आइजिया बर्लिन। आइजिया बर्लिन के द्वारा एक पुस्तक लिखा गया जिसका नाम है two concept of liberty. Two concept of liberty के अंतर्गत नकारात्मक स्वतंत्रता का आजिया बर्लिन ने समर्थन किया और इनके द्वारा कहा गया कि आत्म उपलब्धि, आत्म नियंत्रण एवं आत्म साक्षात्कार जिसकी बात सकारात्मक स्वतंत्रता के द्वारा की गई, सकारात्मक स्वतंत्रता के द्वारा की गई, वह स्वीकार करने योग्य नहीं है। वह स्वीकार करने योग्य नहीं है, क्योंकि यदि इसको स्वीकार कर लिया गया तो एक प्रकार से पितृसत्तात्मक समाज का जन्म होता है। इनके द्वारा कहा गया, आजिया बर्लिन ने इस बात पर भी बल दिया कि जिसको हम सामान्यतः स्वतंत्रता कहते हैं वह वास्तव में स्वतंत्रता न होकर के एक प्रकार से स्वतंत्रता की परिस्थिति मात्र है। दूसरा, इनके द्वारा इस बात पर भी बल दिया गया कि सकारात्मक स्वतंत्रता के कारण सकारात्मक स्वतंत्रता के कारण एक प्रकार से व्यक्ति राज्य का गुलाम बन जाता है, व्यक्ति और राज्य का गुलाम बन जाता है, जो कि उचित नहीं है, ऐसा मानना था आजिया बर्लिन का। आजिया बर्लिन के बाद एक प्रसिद्ध अन्य समकालीन उदारवादी चिंतक है जिसका नाम है F. A. Hayek. F. A. Hayek, F. A. Hayek, इन्हें नोबेल पुरस्कार भी प्राप्त हुआ था। इनके द्वारा constitution of liberty तथा लॉ लेजिस्लेशन एवं लिबर्टी नामक पुस्तक का लेखन किया गया और कहा गया कि स्वतंत्रता के ऊपर किसी प्रकार का प्रतिबंध लगाना अवैधानिक है, यह व्यक्ति के गुणों को विनष्ट कर देता है। इसके बाद एक अन्य चिंतक समकालीन विचारक में है जिनको फ्रीडमैन कहते हैं। यह परंपरागत उदारवादी चिंतक हर्बर्ट स्पेंसर के साथ मेल खाता है। इसने कहा कि व्यक्ति के ऊपर उसके किसी अन्य सहयोगी के नियंत्रण का अभाव ही व्यक्ति के ऊपर उसके किसी अन्य सहयोगी के नियंत्रण का अभाव ही स्वतंत्रता कहलाता है। इस प्रकार से आपने अपने इस अध्ययन में देखा कि नकारात्मक स्वतंत्रता के दृष्टिकोण का समर्थक जिन भी चिंतकों के द्वारा किया गया, चाहे वे परंपरागत उदारवादी हों या समकालीन उदारवादी, उन सब के द्वारा इस बात पर बल दिया गया कि व्यक्ति और उसकी स्वतंत्रता ही मूल है और राज्य को व्यक्ति और उसकी स्वतंत्रता की रक्षा करनी चाहिए, न कि उसमें दखलंदाजी करना चाहिए। इस बात को इन्होंने कहा। मूलतः नकारात्मक दृष्टिकोण 17वीं और 18वीं शताब्दी तक प्रचलन में रहा, लेकिन 19वीं शताब्दी के आते आते नकारात्मक स्वतंत्रता का रूपांतरण हो गया सकारात्मक दृष्टिकोण में, और सकारात्मक दृष्टिकोण के विकास में सकारात्मक दृष्टिकोण के विकास में स्पेंसर वाद के विरुद्ध प्रतिक्रिया मुख्य है। स्पेंसरवाद के विरुद्ध प्रतिक्रिया इसलिए है क्योंकि हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा उत्तरजीविता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया और उत्तरजीविता का सिद्धांत इस बात पर बल देता है कि सामर्थ्यवान व्यक्ति को ही जीवित रहने का अधिकार है। इसके परिणाम स्वरूप जो लोग संपत्तिशाली शक्तिशाली थे उनके पास धन का केंद्रीकरण हो गया, लेकिन जो लोग कमज़ोर थे उनके पास कुछ भी नहीं आया। परिणाम इसका ये हुआ, समाज का अधिकांश व्यक्ति निर्धन हो गया, उसके हालात बद से बदतर हो गए। परिणामतः पूंजीवाद के प्रति आक्रोश और प्रतिक्रिया उत्पन्न होने लगी, आंदोलन का प्रारंभ हो गया। इस परिस्थिति में पूंजीवाद को बचाने के लिए, उसकी रक्षा करने के लिए नकारात्मक स्वतंत्रता को सकारात्मक स्वतंत्रता में क्रमशः परिवर्तित हो जाना पड़ा। यह परिवर्तन मूलतः पूंजीवाद के रक्षा पर इसलिए आधारित है क्योंकि धन के केंद्रीकरण के परिणाम स्वरूप आज जब निर्धन वर्ग की संख्या काफ़ी बढ़ गई, तब निर्धन वर्ग की क्रय क्षमता अत्यंत कम थी। निर्धन वर्ग की क्रय क्षमता कम होने के कारण पूंजीपति वर्ग के कल कारखाने में उत्पादन हुआ, लेकिन जब बाज़ार में बिक्री के लिए गया तो उस वस्तु की बिक्री नहीं हो पाई। बिक्री ना होने से एक प्रकार से पूंजीवाद के समक्ष बड़ा संकट उपस्थित हो गया। ऐसे हालात में पुनरावलोकन करने की आवश्यकता हुई। पूंजीवाद ने अपने चिंतन में एक बदलाव किया और नकारात्मक दृष्टिकोण को सकारात्मक दृष्टिकोण में परिवर्तित हो जाना पड़ा। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह कि नकारात्मक दृष्टिकोण का विकास ऐसे वक्त में हुआ था जबकि राजशाही के प्रति प्रतिक्रिया हुई थी, जब पोपशाही के विरुद्ध प्रतिक्रिया हुई थी और सामंतशाही के विरुद्ध प्रतिक्रिया हुई थी, और यह प्रतिक्रिया कोई और नहीं बल्कि पूंजीपति वर्ग के द्वारा की गई थी। परंतु 17वीं 18वीं शताब्दी के बाद 19वीं सदी के आते आते अब राज्य की संपूर्ण मशीनरी पर जब पूंजीपति वर्ग का ही नियंत्रण और कब्जा हो गया, तब पूंजीपति वर्ग ने कहा कि प्रतिबंध राज्य का होना आवश्यक है, तर्कपूर्ण प्रतिबंध होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इस प्रतिबंध को लगाने का उद्देश्य है पूंजीपति वर्ग के हित में ही प्रतिबंध का लगाया जाना आवश्यक है। इसलिए स्पेंसरवाद की प्रतिक्रिया पूंजीवाद की रक्षा तथा कमज़ोर वर्ग के हालात को ऊपर उठाने के उद्देश्य से सकारात्मक स्वतंत्रता के अवधारणा का विकास होता है। सकारात्मक स्वतंत्रता के अवधारणा के विकास में इसका प्रतिपादन सर्वप्रथम ब्रिटिश उदारवादी चिंतक T.H. Green के द्वारा किया गया। T.H. Green समकालीन उदारवाद के विरुद्ध है। यह समकालीन उदारवाद और परंपरागत उदारवाद के इस मत को अस्वीकार करता है कि स्वतंत्रता प्रतिबंधों का अभाव है। T.H. Green ने पहली बार कहा कि तर्कपूर्ण प्रतिबंध आवश्यक है, तर्कपूर्ण प्रतिबंध का होना आवश्यक है। इसीलिए T.H. Green के द्वारा कहा गया है कि स्वतंत्रता करने योग्य कार्य को करना है और उपभोग योग्य वस्तु का उपभोग करना है। यहाँ योग्य का आशय है कि वह कार्य करना या उस वस्तु का उपभोग करना जो व्यक्ति के साथ साथ समाज के भी हित में हो, क्योंकि व्यक्ति और समाज के हित में कोई अलगाव नहीं है, कोई दोहराव नहीं है, दोनों के हितों में समन्वय का होना आवश्यक है। T.H. Green के द्वारा इस बात का समर्थन किया गया। इसीलिए कहा जाता है कि सर्वप्रथम लोक कल्याणकारी राज्य का समर्थन भी किया गया था। किसके द्वारा? T.H. Green के द्वारा। T.H. Green का यह विचार और रूसो की सामान्य इच्छा पर आधारित है, इसलिए रूसो को भी सकारात्मक स्वतंत्रता का समर्थक कहते हैं। और रूसो के साथ साथ इस दृष्टिकोण के प्रतिपादकों में मैकाइवर का नाम, लास्की का नाम, हॉब्सन का नाम हॉब्सन का नाम और हेगल का नाम मुख्य है। और रूसो ने सामान्य इच्छा के नियंत्रण में ही वास्तविक स्वतंत्रता की परिकल्पना किया, इसीलिए कहा था कि व्यक्ति की स्वतंत्रता के ऊपर सामान्य इच्छा का नियंत्रण होना सामान्य हित की सामान्य चेतना को अंगीकृत करता है, इसलिए सामान्य इच्छा का नियंत्रण होना आवश्यक है। मैकाइवर एक ऐसा चिंतक है, मैकाइवर एक ऐसा चिंतक है जिसके द्वारा मॉडर्न स्टेट नामक पुस्तक के अंतर्गत सेवाधर्मी और राज्य की अवधारणा का प्रतिपादन किया गया। आपके परीक्षा में यह सवाल आया है कि सेवाधर्मी राज्य का सिद्धांत किसने दिया? उत्तर होगा इसका मैकाइवर। सेवाधर्मी राज्य के अंतर्गत इनके द्वारा कहा गया कि व्यक्ति की वास्तविक स्वतंत्रता राज्य के अंतर्गत और राज्य के नियंत्रण में ही होती है। राज्य के नियंत्रण के अभाव में स्वतंत्रता की कल्पना का आशय केवल अराजकतापूर्ण समाज को आमंत्रित करना है। लास्की के द्वारा ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स को लिखा गया, ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स को लिखा गया और इस पुस्तक के अंतर्गत लास्की ने लोक कल्याणकारी राज का, लोक कल्याणकारी राज का पूर्ण समर्थन किया और इसके समर्थन के साथ साथ इनके द्वारा कहा गया कि स्वतंत्रता सकारात्मक होनी चाहिए, स्वतंत्रता के ऊपर समाज का और राज्य का नियंत्रण होना आवश्यक है, तभी लोक कल्याणकारी राज्य के उद्देश्य को प्राप्त किया जा सकता है। इसने कहा कि स्वतंत्रता मूलतः विशेषाधिकार का अंत है, अर्थात किसी भी एक व्यक्ति को विशेष अधिकार, विशेष प्रिविलेजेस नहीं मिलना चाहिए, सभी को समान रूप से अधिकार मिलना चाहिए, चाहे वह धनवान हो या निर्धन हो, वह किसी भी मूल वंश, धर्म इत्यादि का अनुयायी हो। दूसरा कहा स्वतंत्रता को अधिकार के रूप में कहा कि स्वतंत्रता को अधिकार के रूप में मान्यता देना चाहिए।
यह स्वतंत्रता को अधिकार के रूप में राज्य के द्वारा मान्यता दी जाएगी तो सार्वभौमिक रूप में इसका प्रयोग समाज के सभी वर्गों को प्राप्त होगा। इसी संदर्भ में लास्की का एक प्रसिद्ध कथन है कि मुझे ब्रेड खाने का कोई अधिकार नहीं है यदि मेरा पड़ोसी भूखा है। लास्की के समान ही एक अन्य चिंतक है जिसका नाम है GDH कोल। GDH कोल के द्वारा भी आज सकारात्मक स्वतंत्रता का समर्थन किया गया और इनका प्रसिद्ध कथन है कि आर्थिक समानता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता एक कपोल कल्पना है। आर्थिक समानता के बिना, आर्थिक समानता के बिना, आर्थिक समानता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता एक प्रकार की केवल कपोल कल्पना है, ये केवल कपोल कल्पना है। लास्की ने एक अन्य बात भी इसी संदर्भ में कहा था कि सारी स्वतंत्रताएं एक दूसरे के साथ मिली हैं। इसे लास्की की स्वतंत्रता का बहुआयामी सिद्धांत कहा गया। इसी बात को GDH कोल ने भी इसमें आवाज़ दिया और उन्होंने कहा कि किसी स्वतंत्रता की स्थापना से पूर्व समाज में आर्थिक समानता का पाया जाना आवश्यक है। हॉब्सन के द्वारा भी कहा गया कि स्वतंत्रता से पूर्व व्यक्ति को व्यक्ति की न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति करना आवश्यक है ताकि वह अपनी जीविका का भली भांति संचालन कर सके, क्योंकि एक भूखे व्यक्ति के लिए स्वतंत्रता का क्या अर्थ होगा जबकि वह स्वतंत्रता को न तो खा सकता है और न ही स्वतंत्रता को पी सकता है। हीगल आदर्शवादी चिंतक हैं। मूलतः इनको उग्र आदर्शवादी विचारक कहा जाता है और उग्र आदर्शवादी विचारक होने के कारण राज्य का पुरजोर समर्थन करते हैं, राज्य को सर्वोच्च मानते हैं। इनका प्रसिद्ध कथन भी है कि राज्य धरती पर ईश्वर का अवतरण है। इसीलिए स्वतंत्रता की व्याख्या करते हुए इन्होंने सकारात्मक दृष्टिकोण को अपनाया और कहा कि राज्य की आज्ञा का पालन करना ही, राज्य की आज्ञा का पालन करना ही स्वतंत्रता है। इस प्रकार से राजनीति विज्ञान के सिद्धांत में स्वतंत्रता के दो दृष्टिकोण की बात हम लोगों ने यहाँ पर किया। आपको एक बात यहाँ पर और भी याद रखना आवश्यक है। दो चिंतक ऐसे हैं जिनके द्वारा नकारात्मक और सकारात्मक स्वतंत्रता के वर्गीकरण को नकारात्मक और नकारात्मक एवं सकारात्मक स्वतंत्रता के इस वर्गीकरण विभाजन को अस्वीकार कर दिया गया और अस्वीकार करके उनके द्वारा एकहरी स्वतंत्रता के विचार का प्रतिपादन किया गया। आपको आएगा कि एकहरी स्वतंत्रता का विचार किसने दिया, तो इस विचार को देने का श्रेय जाता है जॉन राल्स एवं मैकलाविन को। जॉन राल्स और मैकलाविन ने कहा कि नकारात्मक और सकारात्मक स्वतंत्रता का विभाजन अपने आप में उपयुक्त नहीं है, यह विरोधाभासी है। स्वतंत्रता तो एक ही होती है जिसके ऊपर प्रतिबंध का होना आवश्यक है। स्वतंत्रता व्यक्ति के बंधनों पर, व्यक्ति के ऊपर बंधनों का एक नियंत्रण होगा, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है कि व्यक्ति को स्वतंत्रता और आज़ादी नहीं प्राप्त होगी। आज़ादी प्राप्त होगी, लेकिन समाज के संदर्भ में प्राप्त होगी। समाज का हित और व्यक्ति का हित दोनों पूरा हो, स्वतंत्रता का यही मूल मंत्र है। इसलिए जॉन राल्स और मैकलाविन ने एक साम्यवादी दृष्टिकोण से एक समानता मूलक समाज के निर्माण के उद्देश्य से इस बात पर बल दिया कि दोनों में कोई भी विभाजन करना उपयुक्त नहीं होगा, इसलिए इसको एकहरी स्वतंत्रता का विचार कहते हैं। हमारे आज का यह क्लास नकारात्मक और सकारात्मक दृष्टिकोण पर आधारित था, जो स्वतंत्रता के अलग अलग व्याख्या करता है। अनेक चिंतकों ने अलग अलग प्रकार से इसको समझाने का प्रयास किया है। हम लोगों ने इस बात को देखा। हम लोग राजनीति शास्त्र के सिद्धांत के संदर्भ में किसी दूसरे टॉपिक पर अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। आप लगातार देखते रहें LEARNING MANTRA के ऑनलाइन पाठशाला को। तब तक के लिए जय हिंद।